था के अलो फ्रेंड्स अप्सा आफ लोग अच्छे है तो आज हम जा रहे आइड पे वह भी ऊटी . तु आपको सबको पता होगा वे अगर आप राइडर हो तो आपको ज्यादा उसके बारे में पता होगा कि उटी का राइड क्यू ज्यादा हर राइडर को एट्रेक्ट करता है तो आज हम वही राइड पहा रहे है वह है मसर गुंडी रूट एक्छुली महिसर से उद्धी जाते है तो महिसर न खुंडी से अम उद्धी के अगर आप मासनगुंडी का रूट लोगे तो आप उटी में पहुच्छा होगे आराउं वन से ट्वेंटिसिक्स टू अन्थर्टी किलोमेट्र सी में बट ये जो रोड है वो भारत का सबसे डेंजरोस रोड ऐसे माना चाता है क्योंकि इसके 36 हेयर पिन नोट्स और स्टीप इसको देंजरोस और एक्सिदेंटल तोन माने जाते है और आप से एक रिक्वेस्ट है अगर आप राइडर हो तो प्लीज ये रोड को आवड करना ही बैटर होगा और जब भी आप अगर कोई कभी जाद ही रहे होंगे राइट पर तो प्लीज आपके गाटी का चेन अदोर है और केर्ण फॉर्ट प्लीज आपके बाता फॉर्ट ये बाइड रहे इचाने सा ग्राइट ये रुट कोवरे बैपके चिटए वीज तो रॉड का ये रॉड रहे तो इनजरोड स्टेंटल नहीं करते है अबटा बैवीज पर नहीं करते हैं और मैने से सुनाय कि while coming down mostly they will not allow bikes because of this this dangerousness of the car cart only we'll try while coming back also if it is possible we'll get down by this cart only so now I'm poche hai the most exciting first hairpin bend over his board pelikao hai 36 hairpin bend oh second we have to pass here so please be careful because hairpin bends has a sudden stiffness so by most of most probably if it is like 150 cc above then it's really best to drive on this route but if you are very well-turned riders so 100 cc also no issue from my right side I have to say both say Vita Hatika but mostly job of the other way that we have a poor up to have a hotel or the other जारा देखने का मज़ा ही बचालग होता है तो ऐसे ही राइड का मज़ा लीजिए अब आप अब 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 पट अब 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 झाल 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 झाल